नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel technical science experiment में दोस्तों मैं प्रहलाद। दोस्तों आज हम जानेंगे कि रजिस्टर्स की वैल्यू कैसे फाइंड की जाती है और रजिस्टर्स को हम कैसे कैलकुलेट किया जाते हैं। तो दोस्तों रजिस्टर्स हमारे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट के अंदर बहुत ही ज़रूरी पार्ट है और दोस्तों इसको रजिस्टर्स को समझना काफ़ी ज़रूरी है। तो दोस्तों हमारे इलेक्ट्रॉनिक पीसीबी के अंदर सबसे ज़्यादा रजिस्टर ही होते हैं और दोस्तों रजिस्टर 80 परसेंट तक हमारे पीसीबी के अंदर होते हैं। दोस्तों अगर यदि हमने इन रजिस्टर्स की वैल्यू कैलकुलेट करना और रजिस्टर को समझ समझ लिया तो दोस्तों हम काफ़ी आसानी से 80 परसेंट हमारा इलेक्ट्रॉनिक पीसीबी हम उसको रिपेयरिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों इसे समझने के लिए आपको ये वीडियो लास्ट के एंड तक देखना पड़ेगा। और दोस्तों यदि आपने हमारे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर ले। तो दोस्तों मैं बताता हूँ हमारे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट के अंदर रजिस्टर वैल्यू होता है, वो सभी रजिस्टर जो वैल्यू होती है वो सब प्रकार के अलग अलग वैल्यू के होते हैं। तो दोस्तों वो रजिस्टर अलग अलग प्रकार के वैल्यू के क्यों होते हैं? तो दोस्तों उनकी जो कलर कोड होते हैं उनकी भी अलग प्रकार की वैल्यू होती है। तो दोस्तों सबसे पहले आप देख ले रजिस्टर इस प्रकार का होता है जैसा कि आपको ये चित्र में दिखाया गया है। तो दोस्तों अब बात करते हैं रजिस्टर की। तो दोस्तों रजिस्टर होते हैं उन सब के अलग अलग वैल्यू होती है, उन सब की हमें अलग अलग वैल्यू को हमें एक बार हमें देख लेना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि सभी रजिस्टर के अंदर अलग अलग वैल्यू होते हैं, उनके कलर कोड भी अलग होते हैं, उनके कलर भी अलग होते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको कलर बता देता हूं, जैसे black, brown, red, orange, yellow, green, blue, violet, grey, white, silver, golden. तो दोस्तों अब मैं इनके बारे में कोड बता देता हूं मैं। तो दोस्तों ये कोड आपको याद रखना होगा। ये कोड यदि आप याद रखोगे तभी आप किसी भी रजिस्टर की वैल्यू और कलर कोड से आप पता कर सकते हो। यदि दोस्तों आपको रजिस्टर की वैल्यू अगर आप पता नहीं कर सकते हो, कलर कोड आप नहीं कर सकते हो, तो आप पीसीबी को रिपेयरिंग करने में आपको काफ़ी समस्या होगी और आप कर नहीं पाओगे। तो दोस्तों अब बात करते हैं इनकी कलर कोड की। तो दोस्तों ब्लैक का जीरो, ब्राउन का वन, रेड का टू, ऑरेंज का थ्री, येलो का फोर, ग्रीन का फाइव और ब्लू का सिक्स, वायलेट का सेवन, ग्रे का एट, वाइट का नौ। तो दोस्तों ये कलर कोड है, ये नौ है, ये आपको याद करना है। और दोस्तों जो मैंने यहाँ पे लिखा है ये मतलब जीरो जीरो में, तो दोस्तों ये मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई मतलब ये डिजिट हो गए और ये मल्टीप्लाई हो गया। और दोस्तों इसके अलावा सिल्वर है, तो सिल्वर मतलब सिल्वर टेन परसेंट मतलब कम या ज़्यादा, मतलब रजिस्टर की वैल्यू होती है, जैसे सौ होता है तो एक सौ दस होगा या एक सौ कम होगा, तो ये रजिस्टर रजिस्टर की ये वो बताता है टॉलरेंस। तो दोस्तों गोल्डन, तो गोल्डन का यहाँ पे पाँच परसेंट है, मतलब यदि सौ ओम का रजिस्टर रजिस्टर होगा तो वो एक सौ पाँच का होगा या पचानवे का होगा। और दोस्तों उसके बाद आता है नो कलर, तो नो कलर मतलब यदि कोई भी कलर नहीं होगा ला उसके अंदर। तो दोस्तों इसकी इसके बारे में मैं टॉलरेंस के बारे में मैं बाद में बात बताऊंगा, हाल फिलहाल आप ये समझ लीजिए। और दोस्तों ये भी टॉलरेंस है, जैसे कि ब्राउन, ब्राउन का वन परसेंट कम या ज़्यादा, माइनस माइनस और प्लस में हो सकता है। और यहाँ पे रेड, रेड का टू परसेंट कम या ज़्यादा, और ये जीरो पॉइंट फाइव कम या ज़्यादा, और जीरो पॉइंट पच्चीस कम या ज़्यादा, और zero point one, zero point zero five. और दोस्तों आपको जो रजिस्टर के अंदर सबसे ज़रूरी याद रखने वाली बात है, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, रजिस्टर के अंदर कभी भी नोट करने वाली आपको बात है, फर्स्ट पैलेस पे जैसे कि रजिस्टर है, जैसे कि दोस्तों ये देख पा रजिस्टर है, फर्स्ट पे कभी भी ब्लैक नहीं आएगा। तो दोस्तों ब्लैक कभी भी फर्स्ट पे नहीं आएगा। और तीसरे नंबर पे वायलेट ग्रे वाइट, मतलब तीसरे नंबर पे फर्स्ट सेकंड थर्ड, थर्ड पे वॉयलेट ग्रे वाइट कभी भी नहीं आएगा। ये आपको हमेशा याद रखना। एक बार फिर से बता देता हूँ, फर्स्ट पे ब्लैक कभी नहीं आएगा और थर्ड पे वॉयलेट ग्रे वाइट कभी भी नहीं आएगा, ये आपको याद रखना है। और रजिस्टर को आपको किस प्रकार से पढ़ना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। रजिस्टर को हमेशा आपको सीधा किस तरफ है, उल्टा किस तरफ है, तो दोस्तों रजिस्टर हमेशा उस तरफ ही सीधा होता है जिस तरफ के हमारे कलर कोड एक साथ होते हैं। जैसे एक दो तीन ये एक साथ है तो बीच में यहाँ पे गैप होगा। जैसे कि दोस्तों देख पा रहे हो यहाँ पे गैप है, और गैप के बाद जो टॉलरेंस आती है वो टॉलरेंस इन में से है, सिल्वर होगा या गोल्डन होगा ये टॉलरेंस है, या इसके अलावा इसके कोई भी कलर होगा जो कम या ज़्यादा है, तो टॉलरेंस का हमेशा यहाँ पे आएगा। और जो दोस्तों अगर मैं बताता हूँ, जैसे कि डिजिट होता है, जैसे ये डिजिट है, ये डिजिट कलर होगा, जैसे कि रेड तो यहाँ पे आएगा टू, ठीक है। और दोस्तों ये आ गया ब्लू, ब्लू का मैं यहाँ लिख देता हूँ सिक्स, ठीक है। और दोस्तों ये आ गया ग्रीन, ग्रीन का आ गया ये फाइव, फाइव मतलब फाइव मल्टीपल हो गया। तो दोस्तों ये तीसरे नंबर पे आएगा जो मल्टीपल, मल्टीपल होगा, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पाँच जीरो पाँच। और दोस्तों ये हो गया सिल्वर, तो सिल्वर का हो गया टेन परसेंट कम या ज़्यादा। अब दोस्तों इसको अगर मैं आपको बताना चाहूँगा तो दोस्तों ये मैं कर दिया इसको के में, ठीक है दोस्तों ये के में हो गया। अब के को हम करेंगे मेगा ओम में, तो दोस्तों इसको मैं फिर से मैं एक हज़ार से भाग दे दूंगा, तो ये हो, तो दोस्तों फिर से मैं इसको एक हज़ार पे भाग देने पर ये आएगा टू पॉइंट सिक्स मेगा ओम। और, और दोस्तों मतलब ये दस परसेंट कम ही हो सकता है, ये ज़्यादा भी हो सकता है, इसको भी मैं देख लेता हूँ एक बार। टू पॉइंट सिक्स इंटू दस डिवाइड सौ, तो दोस्तों जीरो पॉइंट छब्बीस मतलब माइनस प्लस जीरो पॉइंट ज़ीरो पॉइंट कम ज़्यादा, कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। तो दोस्तों ये हमारा रजिस्टर है। और दोस्तों अब इसके बारे में बता देता हूँ मैं। तो दोस्तों इसका आएगा टू टू, इसका आएगा फाइव। तो दोस्तों ये फाइव डिजिट में हो गया। तो दोस्तों ये भी डिजिट होगा, ये होगा ब्लू, ब्लू को आएगा सिक्स। अब दोस्तों ये आखिरी में मतलब कि जो भी गैप होता है, गैप के पास जो संख्या बच, जो कलर रहता है वो हमेशा मल्टीप्लाई में होता है। तो दोस्तों यहाँ पे मल्टीप्लाई सात है, तो मैं इसको सात बार जीरो लिख सकता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात। ठीक है, अब दोस्तों मैं इसको के में बदलना है। तो दोस्तों अब मैं इसको के में बदलूंगा। तो दोस्तों ये अभी ओम में है, तो तीन डिजिट में हटा देता हूँ। तो दोस्तों ये के में हो गया। फिर मैं तीन डिजिट हटा देता हूँ, तो दोस्तों ये मेगा ओम में हो गया। ठीक है दोस्तों, अब मैं दोस्तों इसको मैं इसको मैं टॉलरेंस लिख लेता हूँ यहाँ पे। तो टॉलरेंस है इसकी सिल्वर, तो टेन परसेंट माइनस प्लस, तो टेन परसेंट कम या ज़्यादा भी हो सकता है। तो इसका मैं टेन परसेंट कर देता हूँ एक बार, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। Two five six into two five six zero into ten divide सौ। तो दोस्तों दो सौ छप्पन, तो दोस्तों दो सौ छप्पन ये हमारा कम या ज़्यादा भी हो सकता है। तो दोस्तों हमारा ये मेगा ओम में होगा। दोस्तों मैं एक बार फिर से बता देना चाहता हूँ आपको कि हमारा जो रजिस्टर होता है वो फर्स्ट पे डिजिट होगा, सेकंड पे भी डिजिट होगा, और तीसरे पे जो गैप होता है गैप के पास होगा वो हमेशा मल्टीप्लाई में होगा, तो वो ये होगा। ठीक है, फिर से मैं बताता हूँ, जैसे कि फर्स्ट पे रेड है तो डिजिट है, सेकंड पे डिजिट है, और थर्ड पे थर्ड पे डिजिट है, और जो ला, लास्ट में है जो गैप है, गैप के पास बचा है वो हमारा मल्टीपल होगा, तो वो मल्टीपल ये होगा। और दोस्तों इसके पास है जो वो हमारा टॉलरेंस होगा, मतलब कम या ज़्यादा। तो दोस्तों इसकी जगह ज़रूरी नहीं सिल्वर हो या गोल्डन हो, तो दोस्तों वो ये भी आ सकता है, वन टू ये भी हो सकता है। और दोस्तों इस प्रकार आप मल्टीप्लाई कर सकते हो और रजिस्टर की वैल्यू आप पता कर सकते हो। अब दोस्तों मैं बात करता हूँ, जैसे कि दोस्तों मेरे पास 130 ओम रजिस्टर मुझे फाइंड करना है, तो मुझे 130 का ओम चाहिए, तो मैं कैसे कैसे करूँगा 130 का ओम। तो दोस्तों फर्स्ट पे ब्राउन आएगा, ठीक है, थर्ड पे ऑरेंज आएगा, तो मैं ऑरेंज लिख देता हूँ यहाँ पे।
और जीरो जीरो का ब्लैक आएगा तो यहाँ मैं बी कर देता हूँ। तो दोस्तों ये मेरा हो गया 130 ओम। अब दोस्तों मुझे फाइंड करना है, अब दोस्तों हमें फाइंड करना है 132 ओम रजिस्टर। तो दोस्तों 132 ओम के लिए हमें कौन सा रजिस्टर लेना है, किस तरह के कलर कोड होंगे। तो दोस्तों जैसा कि दोस्तों अभी मैंने आपको बताया 130 ओम का, इसके अंदर तीन डिजिट कलर है। तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ 132 ओम के लिए यहाँ पे आएगा ब्राउन, तीस, तीसरे पे आएगा ऑरेंज, दूसरे पे आएगा रेड। अब दोस्तों अब आ गए यहाँ पे डिजिट, क्योंकि अब तीसरा डिजिट, अब डिजिट भी लेना ज़रूरी है। तो डिजिट के लिए मैं ले लेता हूँ ब्लैक, ब्लैक के लिए मैं कर देता हूँ बी। तो ये होता है गुणा इन मल्टीप्लाई, ठीक है। तो दोस्तों ये हो गया हमारा वन, और ये हो गया थ्री, ये हो गया टू, और ये हो गया हमारा मल्टीप्लाई। तो जीरो का मल्टीप्लाई कुछ होता नहीं है, तो ये हो गया हमारा बत्तीस ओम। तो दोस्तों इस प्रकार हम रजिस्टर की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो दोस्तों रजिस्टर चाहे कोई भी हो, किसी प्रकार का हो, सभी प्रकार के रजिस्टर की वैल्यू इसी प्रकार से निकाली जाती है। और दोस्तों रजिस्टर की वैल्यू ओम का साइन तो आपको पता ही है, ये ओम का साइन है, ये मैं आपको बताना भूल गया। तो दोस्तों इस प्रकार आप रजिस्टर निकाल सकते हो। और दोस्तों रजिस्टर ख़राब कैसे हैं सही कैसे, इसके बारे में आपको जानना है तो इसका मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। और दोस्तों रजिस्टर कई प्रकार के होते हैं, लेकिन अभी हम सिर्फ बैंड रजिस्टर की ही बात कर रहे हैं। तो दोस्तों आपको यदि इस टॉपिक से संबंधित किसी और प्रकार की जानकारी चाहिए तो आप हमें ज़रूर कमेंट करें। तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही। Okay, thank you, bye.